हेलो एवरीवन, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे और खुश होंगे। तो हम लोग आ गए हैं सेक्टर मीटिंग में। आज लड़कियों से जानकारी भी लेना है, मेरे सेक्टर के जितने भी कर्मचारी हैं उनसे। ज़्यादा लोग नहीं हैं, हम लोग दस बारह लोग ही हैं। जानकारी ये लेना है कि अप्रैल से अभी तक कितने गर्भवती हो चुकी हैं, कितने बच्चे पैदा हो चुके हैं और कितने का वैक्सीनेशन हो चुका है। और अभी ट्रेंडिंग में हमारा चल रहा है टीबी अभियान। टीबी मुक्त भारत करना है तो टीबी के बारे में भी हमको जानकारी चाहिए, क्योंकि मंडे को जमा करना है। तो सभी के यहाँ करीब अच्छे से काम हुआ है, बच्चे भी पैदा हो चुके हैं, उनका टीकाकरण भी हंड्रेड परसेंट हो चुका है। मीटिंग से वापस आ चुकी हूँ घर और मैं बना रही हूँ आज sarso ka saag। मुझे आज मार्केट में दिख गया था सरसों, तो मैंने ख़रीद के लाया है चालीस रुपया के जी। और ये पीटी भी मुझे दिखा था, तो मैंने पीटी भी लिया था। हमारे इधर इसको पीटी ही बोलते हैं, बाकी जगह क्या बोलते हैं मुझे नहीं पता। इसका चटनी भी है, बहुत अच्छा बनता है। और आज मैं ये इसको साग में ऐड करके बनाऊंगी। और मैं छौका में लहसुन, लाल मिर्ची और, और मेथी का छौका दूंगी, उससे बहुत अच्छा टेस्टी, टेस्ट, टेस्टी बनता है। और टमाटर भी इसमें ऐड करूँगी मैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने डाल दिया कढ़ाई में तेल, ये थोड़ा गर्म हो जाए तो लहसुन और लाल मिर्च को डालूँगी इसमें। सबसे पहले मेथी डालूँगी, मेथी थोड़ा सा ब्राउन हो जाएगा तो लाल मिर्च और लहसुन को डालूँगी। इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। जिस जिसको भी sarso ka saag पसंद है तो इस समय मिलने लगा है, बनाइए खाइए। इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में आयरन भी होता है, पेटी में भी आयरन होता है और सरसों में भी आयरन होता है ये पत्ते में। तो ये मेरा बनना स्टार्ट हो गया है। ये देख सकते हैं कितना हरा हरा ग्रीन ग्रीन बहुत अच्छा दिख रहा है। आप लोग भी बनाइएगा और खाइए, मुझे तो बहुत पसंद है। इधर सभी मौसम में सरसों नहीं मिलता है। सरसों, सरसों का भाजी ये केवल हमारे यहाँ अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर तक ही मिलता है, क्योंकि जनवरी में ये कट जाता है, तीन महीने में कट जाता है। और अभी बाड़ी यहाँ खेत खाली हुए हैं, जैसे मकई डाले हैं तो मकई काटने के बाद फिर ही हमारे इधर ये सरसों ही बहुत ज़्यादा डालती हैं। और ये पीटी जो होता है तो ये मकई के साथ ही होता है और खेतों में भी होता है शायद तक, मुझे ज़्यादा आइडिया नहीं है, पर बाड़ी में होता है जहाँ पे मकई होता है वहाँ पे। तो इसमें भी बहुत ज़्यादा मात्रा में आयरन होता है, इसको खाना चाहिए। इसकी चटनी भी बहुत अच्छी बनती है, चटनी भी बना कर के खाना चाहिए। मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैं बीच बीच में जब इसका सीज़न आता है तो मैं खाती हूँ। और इसको अच्छे थोड़ा ढक के पका देंगे तो जल्दी से पक जाएगा। वैसे धीमे आंच से ही पकाना चाहिए, धीमे धीमे आंच से तो बहुत अच्छा टेस्टी बनता है। और इसमें मैं टमाटर भी ऐड करूँगी इसके स्वाद बढ़ाने के लिए। मुझे चावल के साथ, रोटी के साथ बहुत अच्छा लगता है, चाहे जिसमें भी खाओ बहुत अच्छा लगता है। और अच्छा लगने वाली बात यह है कि इसमें आयरन बहुत ज़्यादा मात्रा में, जितना होना चाहिए उससे ज़्यादा भी ज़्यादा है तो मैं टमाटर इसमें ऐड कर देती हूँ और इसको भी अच्छे से मिक्स करके अच्छे से पका लूँगी। फिर इसमें मैं थोड़ा सा नमक, स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा हल्दी भी ऐड करूँगी और थोड़ा सा मसाला, घर का कुटा हुआ मसाला भी डालूँगी ताकि इसका टेस्ट बढ़ जाए। और दाल चावल वगैरह तो मैं बना चुकी हूँ और शाम का जितना भी काम होता है घर का वो भी मेरा काम हो चुका है, बस खाली खाना बना रही हूँ मैं। खाना बनाने के बाद कुछ ऑनलाइन का काम है तो वो काम करूँगी। तो वैसे दिखाने के लिए मैंने ये वीडियो नहीं बना रहा है, मैं सोच रही मैं बना भी रही हूँ, मुझे खाना भी है तो थोड़ा सा क्यों ना वीडियो भी बना लिया जाए। तो स्पेशली वीडियो बनाने के लिए मैं साग नहीं बना रही हूँ, बस बस सोचा कि हो गया, इसको वीडियो में भी दिखा दिया जाए और खाना भी हो जाएगा हमारा, इसलिए मैं बना रही हूँ इसको। तो आप लोग भी ट्राई कीजिएगा, अभी तो बहुत ज़्यादा मिल रहा है, मार्केट में भी मिल रहा है और खेतों में भी हो चुका है। अभी थोड़ा सा महंगा है, चालीस रुपये साठ रुपये के जी है, फिर दस रुपये पंद्रह रुपये भी हो जाता है। और फ्री में हम लोगों को फील्ड जाते हैं तो फ्री में भी मिल जाता है। आशा मैडम लोग, सहयोगिनी बहन जी लोग सब तोड़ तोड़ के दे देती हैं, आंगनबाड़ी मैडम भी दे देती हैं और गांव के लोग भी दे देते हैं, वैसे फ्री में ही दे देते हैं हम लोगों को। जैसे ये पेटी मुझे फ्री में ही मिला है, खाली मुझे ये साग बस ख़रीदना पड़ा है, तो आप लोग भी लीजिएगा। ये देख सकते हैं मेरा थाली रेडी हो गया है, मैं खाने जा रही हूँ। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। आप लोग sarso ka saag ज़रूर ट्राई कीजिएगा, <coughs> एक बार बनाइएगा और कमेंट में बताइएगा कि कितना अच्छा लगा।